हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है unique love tips चैनल पर। और अगर आप पहली बार चैनल को विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को और बेल आइकन को भी ऑल पे कर दो। और अगर आपको मेरे साथ पर्सनली कॉल पे बात करनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, वहाँ पे आपको सारे कॉलिंग से रिलेटेड डिटेल्स मिल जाएंगे। और ये एक पेड कॉल होगा और कॉलिंग के चार्जेस भी मैं वहाँ पे बता दूँगी। और इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे के रखा है।
दोस्तों, मुझे किसी ने कमेंट किया था कि पार्टनर उसको बहुत ज़्यादा तड़पाता है, तरसाता है, बात नहीं करता है, कॉल्स मैसेजेस का जवाब नहीं देता है या नहीं देती है, तो ऐसे सिचुएशन में क्या करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को और अच्छे से समझ लेते हैं सारे पॉइंट्स को। ऐसा कब होता है? ऐसा तब होता है जब कोई इंसान के साथ आप रिलेशनशिप में होते हो और उसके बाद वो जो इंसान है, चाहे वो आपका गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, कोई भी हो, वो आपको ग्रांटेड ले चुका होता है या ग्रांटेड ले चुकी होती है और उस सिचुएशन में वो आपसे बात करना भी ज़रूरी नहीं समझता है या नहीं समझती है। और ऐसा क्यों होता है, इसके लिए जो ज़िम्मेदार है ना, 95% हम लोग खुद ज़िम्मेदार हैं, क्योंकि हम उस इंसान को इतना प्रायोरिटी देते हैं, हम उस इंसान को इतना ज़्यादा सर पे चढ़ा देते हैं ना कि वो उस इंसान का जो भाव है वो ऑटोमेटिकली बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और इसकी वजह से क्या होता है ना, वो जो इंसान है खुद को हीरो या हीरोइन समझने लगता है या समझने लगती है और हमको एकदम कचरा समझने लगते हैं। तो इसके पीछे जो ज़िम्मेदार है वो हम खुद है। तो अब ऐसे सिचुएशन में हमको क्या करना चाहिए? ऐसे सिचुएशन में सबसे पहली काम जो आपको करना चाहिए वो ये है कि आपको ना कॉल्स और मैसेजेस का जो आप सप्लाई करते हो ना, उसको आपको कम करना होगा। लेकिन एक दिन कम कर दोगे फिर दूसरे दिन स्टार्ट कर दोगे, ऐसे करोगे तो नहीं चलेगा। आपको धीरे धीरे ग्रेजुअली आपको कॉल्स और मैसेजेस का जो क्वांटिटी है ना उसको कम करना होगा और अपने लाइफ में जेन्युइनली बिज़ी रहना होगा। ऐसा नहीं है कि नाटक करके आपको बिज़ी रहना है और बार-बार उसको चेक करते रहना है कि वो अभी ऑनलाइन आ रहा है या नहीं आ रहा है, या मैसेज कर रही है, कॉल कर रही है, कितने देर तक ऑनलाइन थी या कितने देर तक ऑनलाइन था, ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल भी नहीं देखना है, ठीक है। आपको ऐसे अपनी लाइफ को जीनी है जैसे कि सभी चीज़ें सही है। और अगर ऐसे करके आप अपने लाइफ को नॉर्मली जी सकते हो और अगर आप जीते हो ना, तो मैं आपको गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि आपका जो पार्टनर है, चाहे वो कितनी भी एटीट्यूड वाला क्यों ना हो, चाहे वो कितनी भी ईगो वाली क्यों ना हो ना, वो खुद चल के आपके पास आएगा या आएगी। लेकिन उसके लिए आपके अंदर उतनी मैच्योरिटी, उतनी पेशेंस होनी ज़रूरी है। आप लोग क्या कहते हो, मुझे बार-बार मैसेजेस करते हो इंस्टा पे कि मैम मैंने 2-3 दिन अप्लाई करके आपका टिप्स देख लिया है, उसके बाद मुझे कोई रिजल्ट नहीं मिला। तो पहली बात तो मैं आप सबको ये बताना चाहती हूँ कि देखो, मेरे मैं जो भी आपको सजेशंस या जो भी सॉल्यूशंस देती हूँ ना, वो टिप्स की तरह नहीं देती हूँ।
आप इसको एकदम अपने लाइफ में प्रैक्टिकली अप्लाई करके देखो, ठीक है। ऐसे आप अगर सोचोगे कि ये टिप्स है तो फिर आपको कभी रिजल्ट नहीं मिलेगा। आप दो तीन दिन अप्लाई करोगे उसके बाद आपको लगेगा रिजल्ट नहीं आ रहा है, रिजल्ट नहीं आ रहा है, तो ऐसे रिजल्ट नहीं आने वाला है, ठीक है। क्योंकि जब बात बिगड़ी थी ना तब भी एक दिन में नहीं बिगड़ी थी, तो सुधरने के लिए भी आपको टाइम देना होगा, एक दिन में नहीं सुधरेगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले अपने लाइफ में जो भी आप करते हो, चाहे वो पढ़ाई हो, चाहे वो कोई जॉब हो, कोई हॉबी हो, कुछ ना कुछ तो आप करते हो ना, उस चीज़ पे फोकस करो। पार्टनर से आपका जो फोकस है ऑटोमेटिकली उस चीज़ पे आपको शिफ्ट करना होगा, ठीक है। अगर आप ये करते हो तो आप वहाँ पे बिज़ी रखोगे अपने आप को, आपका माइंड उस चीज़ पे बिज़ी रहेगा, तो डेफिनेटली आपके दिमाग में पार्टनर का ख्याल नहीं आएगा, ठीक है। ऐसे करके आप दूसरी चीज़ों पे अपना जो दिमाग है उसको शिफ्ट कर पाओगे और इससे क्या होता है ना, पार्टनर को उतना अटेंशन नहीं मिल पाएगा आपसे जो उसको हमेशा मिलता है। तो उसको उस चीज़ की तब नीड होगी, तब उस चीज़ की उसको कदर होगी और उसी वजह से वो आपके पास आना ज़रूरी समझेगा या ज़रूरी समझेगी। लेकिन आप लोग इतना कर ही नहीं पाते हो, आप सब में बहुत ज़्यादा पेशेंस की कमी है और उसी वजह से ना आप लोग कहते हो कि आ, नहीं काम आ रहा है, कोई आ, बहुत कुछ करके देख लिया, ठीक है ना, कोई भी टिप्स या कोई भी सोल्यूशन नहीं काम करता है। क्यों काम करेगा भाई, आपके अंदर उतना पेशेंस ही नहीं है कि आप इस चीज़ को समझ के अप्लाई करो। अप्लाई करना है मतलब नॉर्मली आपको चलना है अपने लाइफ में, ठीक है। आपको बस इतना अपने दिमाग में समझाना है खुद को कि अगर मैं गलत नहीं हूँ तो मैं नहीं झुकूँगा या नहीं झुकूँगी, ठीक है। मैं अपने सेल्फ रिस्पेक्ट का इज्जत करती हूँ या इज्जत करता हूँ, ठीक है। अपने सेल्फ रिस्पेक्ट का ख्याल रखना या फिर अपने सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए आ, आगे बढ़ना, ये कोई एटीट्यूड नहीं है, इसको हम पॉजिटिव एटीट्यूड कह सकते हैं। अगर आपका पार्टनर आपको नेगेटिव एटीट्यूड दिखा रहा है, कोई मतलब नहीं है, कोई रीज़न नहीं है, फिर भी वो आपको एटीट्यूड दिखा रहा है या फिर एटीट्यूड दिखा रही है, तो आप अपने इज्जत को बचाने के लिए, अपने सेल्फ रिस्पेक्ट के लिए इतना पॉजिटिव एटीट्यूड उसको नहीं दिखा सकते हो। अपने काम पे फोकस करना है, अपने जॉब हो या फिर पढ़ाई हो, हॉबी हो, कुछ भी हो, उसके ऊपर आपको फोकस करना है। तो धीरे धीरे करके आपका जो फोकस है पार्टनर के ऊपर से हट के आपके दूसरी जो चीज़ें हैं आपकी लाइफ में उसके ऊपर आ जाएगा, तो आपके लिए बहुत इजी होगा। ये जो आप हर वक्त उसको चेक करते हो ना, ऑनलाइन आ रही है, ऑनलाइन आ रहा है, ये सारी चीज़ें आप कम कर दोगे, ऑटोमेटिकली आपकी कम हो जाएगी, क्योंकि आपको उतना टाइम नहीं मिलेगा। आप किसी चीज़ में अगर जेन्युइनली बिजी कर दोगे अपने आप को तो आपको उतना फालतू का टाइम नहीं मिलेगा कि आप ये सारी हरकतें करो, और ये सारी हरकतें आप नहीं करोगे तो डेफिनेटली आपके लिए भी बहुत अच्छी बात होगी वो। आप ये सारी चीज़ें जो है।
रीज़न से आप बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हो तो आप डिस्टर्ब भी नहीं होंगे, ठीक है। और आपका पार्टनर जो है उसको भी सबक मिल जाएगा कि आपके लाइफ में ना उसके सिवा भी बहुत सारी ऐसी इंपॉर्टेंट काम हैं जिसको आप हंसी खुशी कर सकते हो, जिसको आप बहुत अच्छे से कर सकते हो और उसके लिए उस उसकी कोई नीड नहीं है, उसका कोई आपको नीड नहीं है। आप अकेले अपने लाइफ को अच्छे से चला सकते हो, ठीक है। ये चीज़ आपको उसको प्रूफ करके दिखाना है और उसके लिए अपने काम पे फोकस करो, अपने आप पे फोकस करो, ठीक है ना। ऐसे बहुत सारे लोग ना आएंगे जाएंगे, जिसको रहना होगा ना उसके लिए एक रीज़न काफ़ी होता है आपका साथ देने के लिए, और जिसको छोड़ना होता है ना उसके लिए एक रीज़न काफ़ी होता है आपका साथ छोड़ने के लिए। ये बात हमेशा याद रखना।
I hope दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ यार वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना अगर चैनल पे नए हो तो, और जितना हो सके वीडियो को शेयर कर देना। Thank you.